समय यही सिखाता है कि जिन्दगी किसी का इंतजार नहीं करती और नहीं किसी के लिए रुखती है कोई नहीं देगा तेरा साथ यहां, तुझे लड़ना भी खुद है और समहलना भी खुद है सिर्फ एक वादा, अपने आप से जिन्दगी भर निभाना, जहां तुम गलत नहों वहां सर मत जुकाना उस आग्या का पालन कभी मत करना, जो आपके भीतर से ना आती हो जब तक किसी बात की पूरी जानकारी नहों, तब तक मौन ही रहना उत्तम है, क्योंकि अधूरा सत्य पूरे जूट से कई गुनाज जादा खतरनाग होता है जो अपना नहुआ उस पर कभी हक न जताना, और जो समझ न सके उसे कभी दुख न बताना जीवन एक प्रती ध्वनी है, जो आप जीवन को देते हैं, सब कुछ वापस आता है अच्छा, बुरा, जूट, सच, सब कुछ, इसलिए दुनिया को आप अच्छा देने का प्रयास करो, फिर निश्चे थी, सबसे अच्छा आपके पास वापस आएगा आप हर किसी के लिए महत्वपून नहीं हो सकते, इसका अर्थ ये नहीं है, कि आप व्यर्थ हैं जीवन में इतने व्यस्थ हो जाईए कि पच्छतावा, दुख, नफ्र, डर के लिए समय ही न बचे याद रखिए, जीवन में खाली व्यक्ती ही सबसे ज़ादा दुखी होता है तुम्हारे दुख का कारण तुम हो, तुम्हारे सुख का कारण भी तुम हो और दूसरों को दुख देने से तुम कभी सुखी न हो पाओगे, दूसरों को सताने से कभी उत्सव न मना पाओगे जीवन में अगर हम दूसरों की सफलता को सुईकार नहीं करते, तो वो इर्षा बन जाती है और अगर स्वीकार कर ले तो वही प्रेरना बन जाती है जिस दिन हम ये समझ जाएंगे कि सामने वाला गलत नहीं है सिर्फ उसकी सोच हम से अलग है उस दिन जीवन के सब दुख समाप्त हो जाएंगे हर बार इंसान बुरा नहीं होता कभी कभी उसका वक्त बुरा होता है किसी को गलत समझने से पहले उसके हालात को समझो कभी कभी शब्द और सोच भी दूरियां बढ़ा देते हैं क्योंकि कभी हम समझ नहीं पाते और कभी हम समझा नहीं पाते अकेली सुई की फितरत सिर्फ चुबने की होती है मगर धागे के साथ मिलते ही उसकी फित्रत बदल कर एक दूसरे को मिलाने की हो जाती है अच्छी संगत का हमारे जीवन पर यही प्रभाव होता है पैसा वही है जो पास में है ताकत वही है जो हाथ में है और अपने वही है जो साथ में है अभिमान को आने मत दो, स्वाभिमान को जाने मत दो, क्योंकि अभिमान आपको उठने नहीं देगा और स्वाभिमान कभी गिरने नहीं देगा फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखना और हमेशा मुस्कुराते रहना झाल